हेलो स्टूडेंट्स, क्लास नाइन्थ के maths के इलेवेंथ चैप्टर में आपका स्वागत है, जिसका नाम है surface area and volumes. आज के वीडियो में हम लोग surface area and volume का NCERT का फर्स्ट एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, diameter of a base of a cone is 10.5 centimetre and its slant height is 10 centimetre, find its curved surface area. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि हमारे पास एक कोन है जिसका डायमीटर 10.5 है। तो सबसे पहले हम लोग एक कोन बनाएंगे। तो हम लोगों ने यहाँ पे एक कोन लिया है। इस कोन का जो डायमीटर है, डायमीटर मतलब आप समझते हैं ये लेंथ, ये जो लेंथ है ये हमें 10.5 गिवन है। तो मान लेते हैं ये सेंटर है। अगर ये पूरा का पूरा 10.5 है, यानी ये डायमीटर है, और हमें slant height, slant height आप लोग समझते होंगे, इस वाले साइड को slant height कहा जाता है, जिसकी वैल्यू है 10। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे यहाँ पे 10 सेंटीमीटर। तो बेसिकली मैं कह सकता हूँ मुझे गिवन है डायमीटर जो कि है 10.5, लेकिन हमें रेडियस चाहिए होता है जनरली। तो रेडियस क्या होता है, डायमीटर का आधा, डायमीटर का क्या होता है, आधा होता है। तो मैं लिख सकता हूँ रेडियस की वैल्यू हो जाएगी 10.5 बाई टू, है ना। डायमीटर दिया था लेकिन हमें चाहिए रेडियस होता है, रेडियस क्या होता है, डायमीटर का आधा, तो 10.5 का आधा। अब इसे कैलकुलेट नहीं करेंगे, आखिरी में कैलकुलेट किया जाएगा, है ना। हमें slant height गिवन है, slant height है 10 सेंटीमीटर। हमें निकालना क्या है, curved surface area. Curved surface area का फॉर्मूला क्या होता है, curved surface area of cone, curved surface area of cone, इसका फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल। क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर एल। पाई मतलब 22/7, रेडियस कितना है 10.5 बाई टू, 10.5 बाई टू, ठीक है। slant height कितनी है, 10 सेंटीमीटर, ठीक है। इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे देखिएगा, ये पॉइंट हटाएंगे तो नीचे एक जीरो बढ़ जाएगा, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, 7 जो है वो 105 को काटेगा 15 टाइम्स में, है ना, 15 सेवन ज़ा 105 होता है, ठीक है। अब ये 2 जो है वो इसे 11 टाइम्स में कैंसिल कर देगा, तो 11 मल्टीप्लाई बाई 15 आएगा और ये हो जाएगा फाइनली 165 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ, आपको बस ये चीज़ कैलकुलेट करनी आनी चाहिए, है ना। पाई की वैल्यू मैंने रखी जो कि थी 22/7, रेडियस मैंने रखा जिसकी वैल्यू ये थी, हालांकि मैंने इसे कैलकुलेट नहीं किया था, मैंने इसे आखिरी में कैलकुलेट किया, ठीक है। और slant height था 10, वैल्यू प्लेस किया, कैंसिल वैंसिल किया, आंसर आ गया, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 लगाएंगे।
क्वेश्चन नंबर टू है find the total surface area of a cone if its slant height is 21 metre and diameter of the base is 24 metre. तो फिर से हमें कोन के बारे में बात हो रही है। हम लोग सबसे पहले कोन बनाएंगे। तो ये रहा हमारे पास कोन, है ना। कोन में हमें डायमीटर गिवन है, डायमीटर मतलब ये पूरा का पूरा। फिर हमें स्लेंट हाइट गिवन है, स्लेंट हाइट मतलब ये वाला झुका हुआ साइड जिसकी वैल्यू है 21। तो हम लोग नोट कर लेंगे। फिगर बना के हमेशा सॉल्व करना चाहिए क्वेश्चन, जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही अच्छी होती है। तो ये स्लेंट हाइट 21 मीटर दिया है, बेस 24 दिया है, बेस क्या दिया है 24, 24 मीटर, बेस क्या है 24 मीटर है, तो रेडियस कितना हो जाएगा 12 मीटर ना, रेडियस कितना हो जाएगा 12 मीटर। अरे आप लोगों ने पढ़ा है ना, डायमीटर दिया था, डायमीटर है 24, ठीक है। तो रेडियस क्या होता है, डायमीटर का आधा, तो डायमीटर का आधा मतलब 24 का आधा, 24 का आधा यानी 12, ठीक है। तो वही मैंने लिखा है रेडियस 12 मीटर। हमें स्लेंट हाइट गिवन है, स्लेंट हाइट की वैल्यू है 21 मीटर। हमें निकालना है total surface area, TSA, TSA मतलब टोटल Surface Area किसका, कोन का, total surface area of cone. इसका फॉर्मूला क्या होता है, मैं फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ आपको, हालांकि याद होना चाहिए। फॉर्मूला होता है पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, ये फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना ही पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करूंगा, पाई की वैल्यू लूंगा twenty two by seven, R की वैल्यू लूंगा मैं 12 क्योंकि रेडियस क्या था 12 था, फिर slant हाइट क्या है 21 है और रेडियस क्या है 12 है, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे थोड़ा सा तो ये जाएगा twenty two by seven multiply by twelve multiply by twelve और ट्वेंटी वन जोड़ेंगे तो ये आएगा 33, ठीक है। अब ये चीज़ कैलकुलेट आप कर सकते हैं खुद से, तो कैलकुलेट जब आप करेंगे तो आपका आंसर आएगा one two four four point five seven metre square, ठीक है। मतलब ये मल्टीप्लाई डिवाइड आप लोग कर लीजिएगा, आपका ये आंसर आएगा। मेरा काम है कॉन्सेप्ट सिखाना, ना कि कैलकुलेशन। लेकिन अगर आपको दिक्कत होगी तो आप टेलीग्राम चैनल या फिर कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा कि ये कैलकुलेशन आया कैसे है, मैं बता दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी बस इतना जानिए, डायमीटर गिवन था तो हम लोगों ने रेडियस निकाल लिया, स्लेंट हाइट गिवन था, मैंने total surface area of cone का फॉर्मूला यूज़ किया जो कि होता है पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर। ये फॉर्मूला कई बार यूज होगा तो अच्छे से याद कर लीजिएगा। टोटल Surface Area और curved Surface Area सबका निकालना सीख जाइए, मतलब कोन का, स्फीयर का, सबका, ठीक है। फॉर्मूला याद कर लीजिए तभी आपसे ये चैप्टर सॉल्व हो पाएगा। तो फॉर्मूला मैंने लिखा, उसके बाद वैल्यू पुट की, पाई की वैल्यू, आर की वैल्यू, फिर L plus R, simple answer आ गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, curve surface area of cone is 308 centimetre square and its slant height is 14 centimetre, find radius of the base, total surface area of the cone. अब देखिए इसमें फिगर बनाने की जरूरत नहीं है, बनाएंगे तो अच्छा ही रहेगा, मैंने आपको सब कुछ बता ही दिया है फिगर में। हमें curved surface area given है, curved surface area cone का गिवन है जो कि है 308। हमें स्लेंट हाइट गिवन है, स्लेंट हाइट मतलब एल, एल कितनी गिवन है, 14 गिवन है, ठीक है। हमें पहले रेडियस निकालना होगा, तो curved surface area का फॉर्मूला क्या होता है, curved surface area of cone, इसका फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल, यही फॉर्मूला होता है। तो हमें तो पता है ना कि curved surface area of cone की वैल्यू है 308, तो इसके जगह हम लोग लिख देंगे 308, है ना। पाई की वैल्यू हमें मालूम है, रेडियस नहीं मालूम है, एल मालूम है, तो जो जो मालूम है वो लिख लेंगे। Curved surface area की वैल्यू है 308 is equal to pi की वैल्यू होती है 22/7, रेडियस नहीं पता तो ऐसे ही रहने देंगे, स्लेंट हाइट पता है 14, तो ये सेवन टू ज़ा फोर्टीन हो जाएगा। 22 और 2 मल्टीप्लाई में है, हमें आर की वैल्यू निकालनी है तो आर को अकेले रखना पड़ेगा, आर को अकेले रखना पड़ेगा मतलब आर ऐसे रहेगा, 308 भी ऐसे रहेगा। इस 22 और इस 2 को भगाना होगा, अब दोनों मल्टीप्लाई में है तो इनको मैं अगर लेफ्ट हैंड साइड लेके आऊँगा तो दोनों डिवाइड में आ जाएंगे, है ना। ये सब चीज़ें तो आप करना जानते होंगे। तो ये नीचे आ जाएगा 22 और 2, ठीक है, 22 और 2 नीचे आ जाएंगे तो 2 से काटेंगे आप तो कटेगा 154 टाइम्स में, और ये 22 से आप काटेंगे तो 7 टाइम्स में कट जाएगा। कैलकुलेशन कर लीजिएगा, रेडियस की वैल्यू 7 आएगी, ठीक है। मैंने हालांकि करके दिखाया है, 308 था, मैंने 22 और 2 से डिवाइड कर दिया तो 7 आई वैल्यू, है ना। रेडियस की वैल्यू क्या आ गई, 7। अब हमें निकालना है टोटल Surface Area. तो टोटल Surface Area का फॉर्मूला क्या होता है, total surface area of cone, इसका फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, है ना, यही फॉर्मूला होता है। तो पाई की वैल्यू है 22/7, आर की वैल्यू क्या है 7, ब्रैकेट में एल प्लस आर, एल की वैल्यू थी 14 और आर की वैल्यू थी 7, तो ये 7 से 7 कट जाएगा तो मिलेगा हमें 22 मल्टीप्लाई बाई 14 प्लस 7 कितना हो जाएगा, 21 हो जाएगा। इसे आप लोग मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आपका आंसर आएगा 462 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये टोटल Surface Area आ जाएगा। तो बात समझ में आई कितना क्वेश्चन आसान था ये। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फोर्थ क्वेश्चन है, a conical tent 10 metre high, radius of its base is 24 metre, find slant height of the tent, cost of the canvas required to make the tent if the cost of 1 metre square canvas is 70 rupees. देखिए हमें क्वेश्चन में बोला है कि एक कोनिकल टेंट है जिसकी हाइट जो है वो 10 मीटर है। हाइट कितनी है, 10 मीटर, रेडियस कितना है 24 मीटर। तो हमें बोल रहा है कि स्लेंट हाइट निकालिए। तो पहले हम लोग फिगर बनाएंगे। तो ये रहा हमारे पास एक कोनिकल टेंट, ठीक है, जिसकी हाइट कितनी है, मतलब ये चीज़ हाइट, ये हाइट होता है और ये स्लेंट हाइट होता है। तो हाइट कितनी है, हाइट है टेन मीटर। तो यहाँ से मैं एक सीधी लाइन खींचूंगा, ठीक, और लिख दूंगा ये टेन मीटर का है, ठीक। रेडियस कितना है, ट्वेंटी फोर मीटर, मतलब ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ कितने की है, ट्वेंटी फोर मीटर की है, ठीक है। तो आप जानते हैं ये जो एंगल होता है वो नाइन्टी का होता है। तो मुझे अगर स्लेंट हाइट निकालना है, मतलब ये वाली साइड निकालनी है, यानी मुझे हाइपोटेनियस निकालना है। अरे भाई ये हाइट था, ये रेडियस था, तो मैं अगर ये स्लेंट हाइट निकालना चाहता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन में बोला स्लेंट हाइट निकालने के लिए, तो स्लेंट हाइट अगर निकालना चाहता हूँ तो मुझे पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करना पड़ेगा, जिसमें ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और हाइपोटेनियस निकालना है। तो मैं कह सकता हूँ by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem hypotenuse का स्क्वायर जो होता है वो परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर होता है। हाइपोटेनियस की वैल्यू नहीं पता हमें तो एच स्क्वायर रहने देंगे। परपेंडिकुलर का वैल्यू पता है जो कि है टेन, टेन का स्क्वायर, बेस की वैल्यू पता है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। ओके, अरे भाई परपेंडिकुलर की वैल्यू टेन है तो परपेंडिकुलर स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर, बेस की वैल्यू ट्वेंटी फोर है तो बेस के स्क्वायर की जगह ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। ओके, तो अब इसे सॉल्व कर लेंगे, आएगा एच स्क्वायर, टेन का स्क्वायर हंड्रेड होता है, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर फाइव सेवेंटी सिक्स होता है, तो ये जोड़ेंगे तो सिक्स सेवेंटी सिक्स आएगा H square is equal to. अब देखिए हमें एच की वैल्यू निकालनी है, लेकिन है एच स्क्वायर, यानी इस स्क्वायर को भगाना पड़ेगा। भगाएंगे कैसे, इस स्क्वायर को राइट हैंड साइड लेके जाएंगे तो ये रूट में कन्वर्ट हो जाएगा। इस स्क्वायर को राइट हैंड साइड लेके जाएंगे तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब एच इज इक्वल टू जाएगा root six seventy six. Six seventy six का रूट निकाल लीजिएगा, रूट निकालने आपको आता होगा, ये आएगा ट्वेंटी सिक्स, यानी स्लेंट हाइट ट्वेंटी सिक्स आएगा, ठीक है। अरे हाइपोटेनियस ट्वेंटी सिक्स आएगा, हाइपोटेनियस को स्लेंट हाइट कहते हैं कोन में, यानी स्लेंट हाइट की वैल्यू यानी एल की वैल्यू ट्वेंटी सिक्स मीटर होगी, ट्वेंटी सिक्स मीटर। अब देखिएगा क्वेश्चन में बोला है cost of canvas required to make the tent. तो मुझे इस टेंट को बनाना है। टेंट में हम लोग अगर बनाते हैं तो हमें कपड़े की जरूरत पड़ती है, तो कपड़ा कैनवास का होगा, ये बोला है। मतलब ये जो कोन है ना, इसको मुझे कपड़े से लपेटना है, ठीक है। और हमें फाइंड करना है कि कितना हमें कॉस्ट देना पड़ेगा। तो एक बात समझिएगा, कॉस्ट का फॉर्मूला होता है area multiply by rate. Cost का फॉर्मूला होता है area multiply by rate. Rate हमें गिवन है, देखिए one metre square is equal to seventy rupees, तो ये सेवेंटी रुपीज एक्चुअली रेट है, है ना। ये सेवेंटी रुपीज क्या है एक्चुअली, रेट है, ठीक है।
एरिया निकालना पड़ेगा, लेकिन एरिया निकालने तो निकाले कौन सा, curved surface area निकालें कि टोटल Surface Area निकालें। अब आप ही सोचिए, जब आप टेंट बनाएंगे, टेंट बनाएंगे कोनिकल टेंट, तो आपको बस ऊपर वाला चाहिए होगा ना बनाने के लिए, ऊपर वाला कपड़ा, नीचे कपड़ा लगाने की क्या जरूरत है, नीचे तो फर्श रहेगा, ठीक है, अब वो तो कपड़े का रहेगा नहीं, नहीं तो गंदा हो जाएगा कपड़ा। तो अगर मुझे कोनिकल टेंट बनाना है तो मुझे बस इस वाले हिस्से को लपेटना होगा कपड़े से, नीचे वाले हिस्से को नहीं। और ऊपर वाला जब हिस्सा हम लोग लेते हैं तो यानी कर्व्ड सरफेस ले रहे हैं, तो एक्चुअली मुझे curved surface area निकालना है, तो मैं पहले curved surface area निकाल लूँगा। आपको क्या ये समझ में आया क्यों curved surface area निकालना है? क्योंकि मैं नीचे वाले हिस्से की बात ही नहीं कर रहा हूँ, मुझे क्या लगाना है, कॉस्ट ऑफ कैनवास निकालना है, कैनवास लगाना है। कैनवास तो बस कोन वाले हिस्से का लगाएंगे ना, ये सर्कुलर वाले हिस्से का तो लगाएंगे नहीं। तो कोन वाले हिस्से का जो एरिया होता है वो curved surface area होता है, क्योंकि वो मुड़ा हुआ है, ठीक है। Curved surface area क्या होता है, पाई आर एल होता है। पाई की वैल्यू 22/7, रेडियस कितना है, रेडियस 24 है, स्लेंट हाइट कितनी आई है, 26 आई है, ठीक है। तो ये हम लोग कैलकुलेट नहीं करेंगे क्योंकि आपको फिर दिक्कत होगी, इसे हम लोग ऐसे ही रहने देंगे, मल्टीप्लाई बाद में करा जाएगा। हमें एक्चुअली में तो कॉस्ट निकालना है। कॉस्ट का फॉर्मूला हम लोगों ने देखा था, ये है कॉस्ट का फॉर्मूला। तो cost is equal to area, area हम लोगों ने निकाला है, ये एरिया है तो इसे पहले लिखेंगे 22/7 into 24 into 26 into 70। अब देखिए ये 7 जो है वो 70 को 10 टाइम्स में कैलकुलेट कर देगा, काट देगा। और अगर आप यहीं पे कैलकुलेशन करने लगते तो फिर पॉइंट में आता, कटता भी नहीं किसी से, 7 ना तो 24 को काटेगा ना ही 26 को काटेगा। इसीलिए कैलकुलेशन लास्ट में करना चाहिए, एकदम लास्ट में, क्योंकि क्वेश्चन में तो कॉस्ट ऑफ कैनवास बोल रहा था, ना कि curved surface area निकालने के लिए बोल रहा था। वो अलग की बात है, कॉस्ट निकालते वक्त हमें एरिया की जरूरत पड़ी, वो भी curved surface area की जरूरत पड़ी, लेकिन हमें कैलकुलेट नहीं करना था curved surface area. मैंने इसको बाद में कैलकुलेट किया, मैंने एज इट इज यहाँ पे रख दिया जो कि एरिया था, रेट मैंने रख दिया जो कि 70 था, और ये 770 को 10 टाइम्स कट कर देगा। अब देखिए क्या हो जाएगा, आप 22, 24 और 26 को मल्टीप्लाई करिएगा, आपका आंसर आएगा 13728। जब आप 22, 24 और 26 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, और क्योंकि साथ में 10 भी है तो 10 है और 10 से मल्टीप्लाई करने के लिए बस आगे 0 लगा दीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इतने रुपए लगेंगे, इतने रुपए लगेंगे, इतना खर्चा आएगा जब आप कोनिकल टेंट बनाएंगे कैनवास का, ठीक है, ये कॉस्ट आ जाएगा। तो फिर से समझिए हुआ क्या है, मैंने पाइथागोरस थ्योरम यूज करके स्लेंट हाइट निकाल लिया। क्वेश्चन में बोला था कॉस्ट ऑफ कैनवास निकालना है, तो कॉस्ट का फॉर्मूला याद रखिएगा, area multiply by rate, area multiply by rate, ये कॉस्ट का फॉर्मूला होता है, एरिया मल्टीप्लाई बाय रेट। तो एरिया, अब यही सोचना होगा कौन सा एरिया, टोटल की curved surface area. अब क्योंकि कोन बना रहे हैं, कोनिकल टेंट बना रहे हैं, तो टेंट बनाते समय बस हमें ऊपर का कपड़ा चाहिए होता है, नीचे का कपड़ा चाहिए नहीं होता है।
तो ऊपर का कपड़ा यानी curved surface area, curved surface area निकालने के लिए हमने ये फॉर्मूला यूज़ किया, कैलकुलेट नहीं किया, आखिरी में ये वैल्यू पुट कर दी इंटू सेवेंटी, कैंसिल करने के बाद हमें ये मिला, यही कॉस्ट हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, what length of tarpaulin three metre wide will be required to make a conical tent of 8 meter high and base 6 meter. Assume that the extra length of material that will be required for stitching margin and waste is cutting is approximately 20 centimeter. अभी मैं आपको समझा रहा हूँ क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन कह रहा चाह रहा है कि आपको एक कोनिकल टेंट बनाना है जिसकी हाइट इतनी है, बेस इतना है यानी रेडियस। तो बोल रहा है कि आपको एक तारपुलिन दिया गया है, तीन मीटर वाइड है। तारपुलिन आप समझते हैं क्या होता है? तारपुलिन एक पट्टी को कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है एक इस तरह की पट्टी है, लंबी पट्टी है, पता नहीं कितनी लंबी है, मुझे नहीं पता। ये एक लंबी पट्टी है, ठीक है, जिसका विड्थ मतलब चौड़ाई तीन मीटर है। लेंथ नहीं पता, मतलब ये लेंथ हमें नहीं पता है, ठीक है। कह रहा है इस तारपुलिन से आपको एक कोनिकल टेंट बनाना है। क्या बनाना है? कोनिकल टेंट। कह रहा है कि कितना लंबा हमें कोनिकल टेंट बनाने के लिए तारपुलिन लगेगा। पूछ रहा है कितना लेंथ लगेगा, व्हाट लेंथ ऑफ तारपुलिन, कितना लंबा तारपुलिन लगेगा। अभी मैं आपको समझा रहा हूं, पहले देखिए फिगर। अब समझिएगा क्या होगा। ये हमारे पास एक पट्टी है, लंबी पट्टी, इसी को तारपुलिन कहा जा रहा है यहाँ पे। इस पट्टी से मुझे इस कोनिकल टेंट को इस तरह से लपेटना है, ऐसे से करके, ऐसे से करके लपेटेंगे ना, ऐसे से करके लपेट देंगे चारों तरफ। तो कह रहा है कितने लंबे पट्टी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। इस तरह लपेटने में हमें कितनी लंबी पट्टी लगेगी। हमें पट्टी का विड्थ दिया है थ्री मीटर, ठीक, और हमें लेंथ निकालना है। और कह रहा है ऐसा करते वक्त हमें एक्स्ट्रा लेंथ जो है वो ट्वेंटी सेंटीमीटर का लगेगा, एक्स्ट्रा लेंथ, ठीक है। तो हम लोग पहले टोटल लेंथ निकालेंगे, उसमें ट्वेंटी सेंटीमीटर और जोड़ देंगे, क्योंकि थोड़ा सा और लगेगा, बोला एक्स्ट्रा लगेगा, एक्स्ट्रा मतलब बीस सेंटीमीटर और एक्स्ट्रा लगेगा, तो ये जोड़ देंगे अंतिम में, क्या करना है, है ना। तो देखिए निकालेंगे कैसे। अच्छा एक बात बताइए, ये मुझे तो नहीं पता ये कितने लंबी तारपुलिन की पट्टी हमें लगेगी, तो ये मान लेते हैं एल लेंथ की हमें पट्टी लगेगी। आपने इस तारपुलिन से लपेटा है इस कोनिकल टेंट को, है ना, तो मुझे तो नहीं पता ना कितना लंबा लेंथ लगेगा, तो मैंने मान लिया एल लेंथ का लगेगा, सही बात है। तो इस एल लेंथ का तारपुलिन का एरिया आएगा कि नहीं आएगा, ये एरिया लेगा कि नहीं लेगा, ये एरिया कितना आएगा मैं आपसे पूछ रहा हूं। एरिया ऑफ तारपुलिन कितना होगा मुझे आप बता सकते हैं?
ये तो एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल के एरिया कैसे निकालते हैं, लेंथ और ब्रेड्थ को मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी थ्री और एल को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये थ्री एल आएगा। थ्री और एल को मल्टीप्लाई कर देंगे, यही हो जाएगा ना थ्री एल, ठीक है। अब इसी तारपुलिन से इस कोनिकल टेंट को लपेटा जा रहा है, तो कोनिकल टेंट को जब लपेटेंगे तो curved surface area का कॉन्सेप्ट आएगा, टोटल सरफेस का नहीं ना आएगा, नीचे वाला हिस्सा तो लपेटना नहीं है, बस ऊपर वाला लपेटना है। तो curved surface area का कॉन्सेप्ट आएगा, तो curved surface area of cone निकालेंगे जो कि होता है पाई आर एल। प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे एल मतलब स्लेंट हाइट समझ लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे एल मतलब स्लेंट हाइट। एक काम करिए, इस लेंथ को एक्स मान लीजिए, नहीं तो दोनों अलग अलग वेरिएबल एक्स मान लेंगे तो ये थ्री इंटू लेंथ नहीं थ्री इंटू एक्स हो जाएगा, ठीक है। सुन, सुनिएगा ध्यान से, हमने माना ये जो तारपुलिन का लेंथ है वो एक्स है, ठीक है, एल नहीं माना क्योंकि एल मतलब यहाँ पे स्लेंट हाइट भी हो जाता है, तो अलग वेरिएबल यूज करना पड़ेगा। तो हम लोगों को ये मालूम चला कि हमें curved surface area निकालना है, लेकिन उसके लिए स्लेंट हाइट की जरूरत पड़ती है, और स्लेंट हाइट हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं। स्लेंट हाइट यानी एल स्क्वायर, ये किसके इक्वल होता है, P square plus B square के। परपेंडिकुलर मतलब हाइट होता है, तो हाइट दिया हुआ है क्वेश्चन में, हाइट है एट मीटर, तो यहाँ जाएगा एट स्क्वायर प्लस बेस मतलब होता है रेडियस, ठीक है। आप काम करिए ना, सीधे स्लेंट हाइट का फॉर्मूला नोट कर लीजिए। स्लेंट हाइट का फॉर्मूला होता है L square is equal to height का स्क्वायर प्लस रेडियस का स्क्वायर, ये स्लेंट हाइट का फॉर्मूला होता है। तो एल स्क्वायर ऐसा ही रहेगा, हाइट का स्क्वायर मतलब एट का स्क्वायर, रेडियस का स्क्वायर मतलब सिक्स का स्क्वायर, क्योंकि रेडियस कितना गिवन है सिक्स, एट का स्क्वायर क्या होता है सिक्सटी फोर, और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है, दोनों को जोड़ेंगे हंड्रेड आएगा, एल स्क्वायर हंड्रेड आएगा तो एल की वैल्यू टेन आ जाएगी, ठीक है। एल की वैल्यू क्या आ जाएगी टेन। तो curved surface area निकाल लेंगे। Curved surface area क्या होगा, पाई आर एल, पाई मतलब twenty two by seven, radius कितना है सिक्स का है, और लेंथ कितने की है, सॉरी स्लेंट हाइट कितने की है टेन की है। इसे कैलकुलेट नहीं करेंगे, इसे हम लोग कैलकुलेट नहीं करेंगे, ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। इस चीज़ को ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि कैलकुलेशन अदरवाइज टफ हो जाएगा, यहाँ पे कुछ कट उट नहीं आया, ठीक है। अब आप सोचिए बहुत ध्यान से, जब आप इस तारपुलिन को लपेटेंगे इस कोनिकल टेंट के ऊपर, तो जो तारपुलिन का एरिया होगा क्या वो curved surface area के इक्वल नहीं होगा? आप इसी तारपुलिन से लपेट रहे हैं ना पूरा का पूरा, तो एरिया ऑफ तारपुलिन और curved surface area आपस में इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूं एरिया ऑफ तारपुलिन ये इक्वल हो जाएगा curve surface area of cone के, ठीक है। यही कॉन्सेप्ट समझना है कि ये इक्वल आया तो आया कैसे, एरिया ऑफ तारपुलिन कैसे इक्वल होगा curved surface area of cone के। अरे भाई तारपुलिन से ही तो लपेटा जा रहा है कोन को, तो जितना एरिया तारपुलिन का लगेगा उतना ही एरिया curved surface area होगा कोन का, ठीक है। तो दोनों आपस में इक्वल होंगे। एरिया ऑफ तारपुलिन क्या आया था, थ्री एक्स, है ना। Curved surface area of cone क्या आया था, twenty two by seven into six into ten. अब ये थ्री है, नीचे जाएगा तो डिवाइड में जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी twenty two by seven into six divided by three into ten. देखिएगा ध्यान से, ये थ्री मल्टीप्लाई में था एक्स के साथ, थ्री नीचे आ गया है, यहाँ पे कट हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा। इसे कैलकुलेट आप लोग कर सकते हैं। अब यहाँ पे कैंसिल वैंसिल नहीं होगा, कैलकुलेट आप लोग कर लीजिएगा। ये आएगा आपका सिक्सटी टू पॉइंट एट मीटर, ठीक। मतलब हमें इतने मीटर लेंथ की जरूरत पड़ेगी, सिक्सटी टू पॉइंट एट मीटर। मतलब ये जो लेंथ है वो सिक्सटी टू पॉइंट एट मीटर का होगा। लेकिन क्वेश्चन में बोला था बीस सेंटीमीटर और चाहिए। बीस सेंटीमीटर मतलब होता है जीरो पॉइंट टू मीटर, ठीक है। एक्स्ट्रा चाहिए ना, बोला था एक्स्ट्रा चाहिए, तो मैंने बोला था कि ये बीस सेंटीमीटर जोड़ना होगा। तो मैं क्या करूंगा, सिक्सटी टू पॉइंट एट में बीस सेंटीमीटर मतलब जीरो पॉइंट टू मीटर जोड़ दूंगा, तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री मीटर आ जाएगा। मतलब मुझे सिक्सटी थ्री मीटर लेंथ की जरूरत पड़ेगी तारपुलिन की। ये हमारा आंसर होगा फाइनल, ठीक है। फाइनल आंसर क्या होगा, सिक्सटी थ्री मीटर। बात समझ में आ रही है। मैंने सबसे पहले एरिया ऑफ तारपुलिन निकाला, मैंने मान लिया कि एक्स लेंथ का तारपुलिन लगेगा पूरे कोनिकल टैंक को ढकने के लिए, एक्स लेंथ का। तो एरिया ऑफ तारपुलिन क्या हो जाएगा, विड्थ तो दिया ही था, विड्थ मल्टीप्लाई बाई लेंथ होता है, तो लेंथ एक्स मैंने माना था, तो थ्री इंटू एक्स हो जाएगा, दैट इज थ्री एक्स हो जाएगा। फिर मैंने देखा कि क्योंकि इस तारपुलिन से लपेटा जा रहा है कोनिकल टेंट को, तो यानी मुझे curved surface area निकालना पड़ेगा। तो मैंने पहले स्लेंट हाइट कैलकुलेट किया, फिर curved surface area निकाला जो कि ये आया, और फिर दोनों को इक्वल कर दिया, यानी एरिया ऑफ तारपुलिन और curved surface area को इक्वल कर दिया। क्यों इक्वल किया, क्योंकि तारपुलिन से ही टेंट को लपेटा जा रहा है, तो जितना तारपुलिन का एरिया होगा उतना ही कोन का curved surface area होगा। दोनों को इक्वल किया तो थ्री एक्स बराबर दिस, एक्स की वैल्यू निकाल ली, ये आई। क्वेश्चन बोला था एक्स्ट्रा भी लगेगा बीस सेंटीमीटर का, तो मैंने जीरो पॉइंट टू ऐड कर दिया, आंसर आ गया सिक्सटी थ्री, ठीक है। अब हम लोग सिक्स्थ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the slant height and base diameter of a conical tomb are twenty five metre fourteen metre. तो मतलब हमें स्लेंट हाइट गिवन है ट्वेंटी फाइव मीटर, डायमीटर गिवन है फोर्टीन मीटर। तो पहले ये सब लिख लेंगे। स्लेंट हाइट मतलब एल गिवन है हमें, एल कितना गिवन है ट्वेंटी फाइव, डायमीटर कितना गिवन है फोर्टीन, डायमीटर दिया ना फोर्टीन, तो रेडियस की जरूरत पड़ती है हमें, तो रेडियस कितना हो जाएगा सेवन।
आधा होता है ना, 14 का आधा रेडियस 7। क्वेश्चन में देखिए एक चीज और गिवन है, पूछ रहा है कॉस्ट, कॉस्ट पूछ रहा है। अब आप लोग कॉस्ट का फॉर्मूला तो जानते हैं, कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, area multiply by rate, area multiply by rate, ठीक है। और किस चीज का कॉस्ट, वाइट वॉशिंग का कॉस्ट, मतलब हमें पेंट करना है। वाइट वॉशिंग मतलब होता है पेंट करना। किसको पेंट करना है, एक कोनिकल टॉम्ब को, ठीक है। कोनिकल टॉम्ब मतलब कुछ इस तरह का एक फिगर होगा, हमें सिर्फ इतने वाले हिस्से को पेंट करना है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, कर्व सरफेस को ही पेंट करना है, ऐसा बोल भी दिया है, तो एरिया के जगह तो curved surface area हो जाएगा। रेट देखिएगा इस बार अजीबो गरीब दिया है, 210 पर 100 मीटर स्क्वायर दिया है। हमें जो रेट गिवन है, रेट वो क्या गिवन है, 210 रुपीज पर 100 मीटर स्क्वायर, मतलब 100 से डिवाइड भी करना पड़ेगा, ये रेट है, ठीक है। तो इसे कैलकुलेट नहीं करेंगे, इतना ही रहने देंगे। ये रेट गिवन है 200 बाई 100, ठीक है, मतलब 210 पर 100 स्क्वायर मीटर, तो 100 से डिवाइड करना पड़ेगा, ये रेट हो जाएगा। तो हमें curved surface area पहले निकालना पड़ेगा। Curved surface area क्या होता है, पाई आर एल, पाई की वैल्यू क्या है 22 बाई 7, रेडियस कितना है 7, slant height है 25, 7 से 7 गया, 25 टू ज़ा 50 होता है, 25 टू ज़ा 50, 55, कैलकुलेट करेंगे 550 आएगा। ओके, तो कॉस्ट क्या हो जाएगा, cost is equal to area कितना आया है 550 मीटर स्क्वायर, तो कॉस्ट जो है उसको निकालने के लिए एरिया की वैल्यू रखेंगे जो कि था 550, रेट कितना था 210 बाई 100, 210 बाई 100, तो ये जीरो से ये जीरो गया, ये जीरो से ये जीरो गया, दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा आंसर आएगा 1155 रुपीस, ठीक है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था, हमें सिंपली कॉस्ट निकालना था। कॉस्ट का फॉर्मूला मैंने बताया आपको, एरिया मल्टीप्लाई बाय रेट होता है। एरिया के जगह मैंने 550 रख दिया, रेट गिवन था 210 पर 100 मीटर स्क्वायर, 210 ऊपर रहेगा, नीचे 100 रहेगा, ठीक है। बाकी एरिया तो निकालना आप जानते ही हैं, कॉस्ट निकल आएगा तुरंत। अब क्वेश्चन नंबर 7 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 है, a joker cap is in the form of right circular cone of base radius 7 centimetre and height 24 centimetre. Find the area of the seat required to make 10 such cap. मतलब कह रहा है कि कितने हमें कितने एरिया लगेगा, मतलब कितना एरिया ऑफ सीट लगेगा 10 कप कैप्स बनाने में, मतलब 10 टोपी बनानी है, ठीक है। तो एक टोपी बनाने में, वन कैप बनाने में मुझे इतना एरिया लगेगा, पाई आर एल। बताइए, अरे आपको जो टोपी बनानी है वो कोन की बनानी है, और टोपी बनाएंगे टोपी इस तरह का होगा, है ना। तो नीचे वाला हिस्सा तो लेंगे नहीं, खाली कर्व सरफेस वाला लेंगे। तो यानी हमें बस curved surface area निकालना होगा। तो ये तो एक कैप का आएगा ना curved surface area, मुझे ऐसे दस कैप बनाने हैं, ठीक है। तो देखिएगा पहले हमें रेडियस गिवन है, रेडियस कितना गिवन है ट्वेंटी फोर, बेस गिवन है, बेस सॉरी ये मैंने गलत लिखा है, रेडियस गिवन है सेवन, रेडियस गिवन है सेवन और हाइट गिवन है ट्वेंटी फोर। तो क्योंकि मुझे curved surface area चाहिए यानी स्लेंट हाइट चाहिए, तो स्लेंट हाइट का फॉर्मूला यानी एल स्क्वायर इक्वल होता है H square plus R square के। एल स्क्वायर नहीं पता मैं तो ऐसे रहने देंगे, एच स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, आर स्क्वायर मतलब सेवन का स्क्वायर, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है फाइव सेवेंटी सिक्स और सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, दोनों को जोड़ेंगे तो ये आएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। इधर एल स्क्वायर है, स्क्वायर उधर जाएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, ये रूट सिक्स ट्वेंटी फाइव आएगा, इसकी वैल्यू आप सॉल्व कर लीजिएगा ट्वेंटी फाइव आएगी। स्लेंट हाइट निकल गया ट्वेंटी फाइव। अब मुझे अगर एक कैप बनाना है, for one cap, for one cap, एक कैप के लिए मुझे कितना एरिया लगेगा सीट का, एरिया ऑफ सीट क्या हो जाएगा, पाई आर एल, है ना। अरे भाई curved surface area ही होगा ना, एरिया ऑफ सीट क्या होगा, curved surface area ही होगा। मुझे कैप बनाना है, मुझे इस तरह का एक कैप बनाना है कोनिकल फॉर्म का, ठीक है, टोपी बनानी है, तो मुझे तो बस यानी ये Surface Area की बात करनी होगी ना, इस एरिया की बात करनी होगी। और ये क्या होता है, curved surface area होता है। मैंने वही लिखा है, एक अगर कैप बनाना है, एक कैप, तो उसके लिए मुझे curved surface area निकालना पड़ेगा। पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven, radius की वैल्यू सेवन है और एल की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव। सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, इसे मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, फाइव फिफ्टी आएगा, ठीक है। ये एक कैप के लिए है। अगर मुझे टेन कैप चाहिए तो एरिया ऑफ टेन कैप्स, दस कैप का एरिया क्या हो जाएगा, फाइव फिफ्टी एक कैप का था, उसमें दस मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव फिफ्टी और फिर एक और जीरो, इतना एरिया लगेगा। बात समझ में आई? अगर आपको एक कैप बनाना है तो मुझे इतने सीट की जरूरत पड़ेगी जो कि इक्वल होगा curved surface area के। तो पाई आर एल मैंने निकाला तो फाइव फिफ्टी आया, और मुझे दस कैप के लिए निकालना होगा तो दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा, सिंपल। अब क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर एट है, a bus stop is barricaded from the remaining part of the road by using fifty hollow cones. मतलब एक बैरिकेडिंग की जा रही है, बैरिकेडिंग आप लोग समझते होंगे, कोन टाइप के बैरिकेड्स लगा दिए जाते हैं ऐसे ऐसे करके, है ना, रोड पर। तो उसके लिए हमें पचास हॉलो कोन्स की जरूरत पड़ रही है, फिफ्टी हॉलो कोन्स। और हर एक कोन में जो डायमीटर है वो फोर्टी सेंटीमीटर का है, हाइट जो है वो वन मीटर की है, और क्वेश्चन में बोला है अगर आपको बाहर पेंट करना है, आउटसाइड में पेंट करना है, तो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग दिया है 12 पर मीटर स्क्वायर, मतलब ये रेट गिवन है। पर मीटर स्क्वायर जहां दिख जाए समझ जाइए वो रेट है। कह रहा है कॉस्ट ऑफ पेंटिंग क्या होगी सारे कोन्स को पेंट करने के लिए। तो पहले हम लोग देखेंगे एक कोन को पेंट करने के लिए कितना कॉस्ट लगेगा। कॉस्ट ऑफ मेकिंग, या मेकिंग कहना गलत होगा, cost of painting one cone, एक कोन को पेंट करने में कितना खर्च लगेगा। तो कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया मल्टीप्लाई बाय रेट, है ना। और शायद आपने बैरिकेडिंग देखी होगी, बैरिकेडिंग में जो कोन यूज होता है वो कुछ कुछ इस तरीके का होता है। और क्वेश्चन में बोल दिया हॉलो है, हॉलो है मतलब नीचे वाला कोई एरिया हिस्सा लेगा नहीं पेंट करते समय, बस हमें आउटसाइड पेंट करना पड़ेगा, आउटसाइड वाला, बात समझ आ रही है, नीचे वाला हिस्सा नहीं रहेगा। यानी हम लोग यहाँ पे एरिया बात करेंगे तो curved surface area की बात करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली मैं कह सकता हूँ यहाँ पे curved surface area आएगा इनटू रेट, ठीक है, बात समझ आई है। तो रेट तो हमें गिवन है, क्वेश्चन में रेट दे दिया है, रेट 12 है, 12 पर मीटर स्क्वायर, ठीक। हाइट दी है 1 मीटर की, है ना, और डायमीटर दिया है 40 सेंटीमीटर का, डायमीटर 40 सेंटीमीटर का है, लेकिन इसे पहले मीटर में करना होगा, यानी 100 से डिवाइड करना होगा, तो ये 0 से 0 कट जाएगा, हमें मिलेगा 4/10, ठीक, या कह सकते हैं 0.4 मिलेगा। तो रेडियस कितना हो जाएगा, 0.4 का आधा, यानी 0.2। अब देखिए हमें तो स्लेंट हाइट चाहिए होता है, हाइट तो चाहिए नहीं होता है। स्लेंट हाइट का फॉर्मूला क्या होता है, H square plus R square. तो एच स्क्वायर मतलब 1 का स्क्वायर, आर स्क्वायर मतलब 0.2 का स्क्वायर, 1 का स्क्वायर 1 होगा, 0.2 का स्क्वायर निकाल लीजिएगा, 0.04 आएगा, जोड़ेंगे तो ये आएगा 1.04, ठीक है। तो ये एल स्क्वायर हो जाएगा, एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट वन पॉइंट जीरो फोर, है ना। अब रूट वन पॉइंट जीरो फोर आप लोग निकाल लीजिएगा, तो ये जब आप कैलकुलेट करेंगे तो अप्रॉक्स आएगा 1.019, ठीक है, या इतना ही रहने दीजिए, ये लगभग इतना ही आएगा एल की वैल्यू। इसे आप लोग कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो हमें तो कॉस्ट निकालना था, कॉस्ट क्या होता है, curved surface area multiply by rate, curved surface area multiply by rate, ठीक है। Curve surface area क्या होता है, twenty two by seven, sorry curve surface area का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल होता है। रेट हमें गिवन है 12, ठीक है, पाई की वैल्यू रख देंगे जो कि है तो twenty two by seven, radius की वैल्यू है 0.2 और स्लेंट हाइट हम लोगों ने निकाला है, ये आया है one point zero one nine into twelve, है ना। अब देखिए कितना गंदा कैलकुलेशन आ रहा है, कॉस्ट आ रहा है twenty two by seven Multiply by zero point two multiply by one point zero one nine multiply by twelve, ठीक है। इसे आप लोग मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो ये आपका आएगा सेवन पॉइंट सिक्स नाइन टू। ये कॉस्ट आएगा, लेकिन ये कॉस्ट कितने का आएगा, एक कोन का आएगा ना। ये जो कॉस्ट है वो वन कोन का आएगा, ये जो कॉस्ट है वो तो वन कोन के लिए आएगा, लेकिन हमें ऐसे टोटल पचास कोन बनाने हैं, तो ये तो वन कोन का कॉस्ट है, तो पचास कोन के लिए for fifty, for fifty cones cost कितना हो जाएगा, पचास से मल्टीप्लाई कर देंगे इस वाले को सेवन पॉइंट सिक्स नाइन को, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ये आएगा three eight four point six one के आसपास अप्रॉक्स, ठीक है। यहाँ पे आप एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे, याद रखिएगा, और एग्जाम में इतना टफ नंबर नहीं देगा जिसे आप कैलकुलेट ना कर पाएँ, ठीक है। तो देखिए हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों को निकालना था cost of painting all these cones. तो पहले देखेंगे एक कोन को पेंट करने में कितना खर्चा आएगा। अब क्योंकि कोन को पेंट कर रहे हैं जो कि हॉलो है, तो एरिया मल्टीप्लाई बाय रेट ये कॉस्ट होता है। एरिया लेकिन कौन सा, टोटल की कर्व, हमेशा सोचना पड़ेगा आपको एरिया कौन सा, टोटल वाला एरिया कि curved surface area, दो तरह के एरिया होते हैं कोन में। तो क्योंकि हॉलो कोन है तो curved surface area ही आएगा, और curved surface area आप लोग निकाल सकते हैं। Curved surface area कैसे निकाला जाता है, पाई आर एल करके, तो पाई आर एल करके निकालिएगा, ठीक है। उसके लिए पहले आपको एल निकालना पड़ेगा, एल ये आएगा, है ना, उल्टा सीधा कैलकुलेशन है इसमें, ठीक है। एल निकाल लीजिएगा, ये आएगा। फिर curved surface area की वैल्यू होती है पाई आर एल, रेट दिया हुआ था ट्वेल्व, पाई आर एल मैंने वैल्यू रखा twenty two by seven, zero point two, one point zero one nine, फिर ट्वेल्व, इन सबको मल्टीप्लाई किया तो मेरा आंसर ये आया, ठीक है। अब क्योंकि ये तो वन कोन का कॉस्ट आया है, मतलब एक कोन को जब आप पेंट करेंगे तो सात दशमलव छः नौ रुपया लगेगा, तो पचास कोन को पेंट करना है तो पचास से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पचास कोन का पेंट का कॉस्ट आ जाएगा, तो जो कि इतना आएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन टफ था, ठीक है, लेकिन इतना हार्ड कैलकुलेशन आपके एग्जाम में नहीं आएगा, चिंता ना करिए। तो अगर आपका कोई डाउट है आठ क्वेश्चंस में तो आप पूछ सकते हैं। मैंने आज NCERT के सभी क्वेश्चंस करा दिए फर्स्ट एक्सरसाइज से रिलेटेड, ठीक है। कोई डाउट होगा तो आप लोग टेलीग्राम चैनल या फिर कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।